हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से TVL Coaching के इस यूट्यूब प्रोग्राम में बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, हमेशा की तरह आज के इस सेशन में भी जो है हम लोग बिहार IT entrance exam 2020 को देखते हुए जो है, जो काफ़ी नज़दीक आने वाला है एग्ज़ाम, यानी कि जो है बीसीसी द्वारा जो है आपका बिहार POLYTECHNIC का जो है डेट रिलीज हो गया है, इकतीस अक्टूबर को जो है इसका एग्ज़ाम होने वाला है। तो I hope कि उसके 10 दिन के बाद जो है आपका लगभग 10 नवंबर तक जो है, 10 या 12 नवंबर तक जो है आपका आईटीआई का भी एंट्रेंस एग्जाम ले लिया जाएगा। तो जो है इस तरह जो है आपको काफ़ी कम समय मिल रहा है, यानी कि 40 से 45 दिन और आपको मिल रहा है। तो I hope आप इस वीडियो को जो है अधिक प्यार दीजिएगा और इसको जो है अधिक कंसंट्रेट होकर देखिएगा, क्योंकि इसमें भी जो है हम लोग Top-10 ऐसे क्वेश्चन को लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम के व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण है और आपके मैथ के मैथ का जो है बिल्डर उसको आपको चेंज करके दिखाएगा, यानी कि आपको मैथ का जो स्ट्रेटजी है होता है आपका, उसको जो है आपको आपका स्ट्रॉन्ग करके ये जो है पार्ट दिखाने वाला है। तो I hope आप इस वीडियो को भी जो है अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इसमें भी ऐसे क्वेश्चन लेके आए हैं जो आपका काफ़ी महत्वपूर्ण है एग्जाम के व्यू से। तो I hope आप हमारी सारी बातों को समझ गए होंगे, कुछ ज़्यादा ही आज लेक्चर हो गया, तो चलिए शुरू कर देते हैं। और हाँ दोस्तों, शुरू करने से पहले हमेशा की तरह फिर से आपको एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन जरूर कीजिएगा यदि आप चैनल पर नए हैं तो, ओके। और अधिक प्यार जगह हमारे प्रति तो आगे अपने और अदर स्टूडेंट को भी शेयर जरूर कर दीजिएगा, ओके। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं हमारा आज का first of all first question जो है क्या है। तो first of all first question आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, तो आपका बोल क्या रहा है कि आपका दे रखा हुआ है x minus y equal to four और एक्स वाई यानी कि दोनों का गुणनफल जो है इक्कीस दे रखा हुआ है, तो आपका x cube minus y cube जो है फाइंड आउट करने के लिए बोल रहा है। दो गो चीज़ दे रखा हुआ है आपको, x minus y equal to four दे रखा हुआ है और उसके बाद एक्स वाई यानी कि दोनों का गुणनफल जो है आपका चौ इक्कीस दे रखा हुआ है। और, और सॉरी दोस्तों, और पूछ क्या रहा है x cube minus y cube, यही आपको फाइंड आउट करने के लिए बोल रहा है। काफ़ी सिंपल है, चलिए फाइंड आउट करते हैं। तो कैसे फाइंड आउट करेंगे दोस्तों, x cube minus y cube, a cube minus b cube वाला हम जब आपको अलजेब्रा पढ़ाए थे बीजगणित, तो उसमें आपको फॉर्मूला बताए थे a cube minus b cube बराबर क्या होता है आपका, ए माइनस बी का होल क्यूब आप प्लस में थ्री ए बी इंटू में ए माइनस बी होता है। ये वाला बताए थे फॉर्मूला, तो ये वाला फॉर्मूला आपको यहाँ पे यूज करना होगा। तो कैसे यूज करेंगे हम लोग यहाँ पे, x cube minus b cube equal to आपका क्या हो जाएगा, यही आपको ज्ञात करना है according to question x cube minus y cube क्या हो जाएगा आपका, एक्स माइनस वाई का whole cube I minus plus में, सॉरी प्लस में थ्री एक्स वाई इंटू में आपका एक्स माइनस वाई हो जाएगा। अब सबका वैल्यू जो है आपको दे रखा हुआ है, एक्स माइनस वाई का वैल्यू आपका चार दे रखा हुआ है, तो यहाँ पे चार रख देंगे, ओके, और चार का क्यू हो गया। और उसके बाद प्लस थ्री है तो थ्री या इंटू में एक्स वाई का मान क्या दे रखा हुआ है, इक्कीस है, तो इक्कीस यहाँ पे लिख देंगे। उसके बाद एक्स माइनस वाई बोल रहा है तो एक्स माइनस वाई फिर आपका यहाँ पे ब्रैकेट में फोर लिख देंगे। अब उसके बाद इसको और आगे सॉल्व करेंगे तो चार चौका सोलह, सौ चौका चौंसठ, यानी कि चार का क्यू चौंसठ आया। उसके बाद प्लस में तीन में इक्कीस से गुना करेंगे तो इक्कीस तिया तिरसठ और गुना चार कितना हो जाएगा आपका, एक बार और इसको बढ़ा देते हैं आगे तो चौंसठ प्लस तीन चौका बारह, अच्छा चौका चौबीस एक पच्चीस आ गया, यानी कि दो सौ बावन आ गया। अब दोनों को जोड़ देंगे तो चार आ दो छः और छः पाँच ग्यारह और दो एक तीन होगा, यानी कि तीन सौ सोलह आएगा। और यही जो है इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। यदि ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन सौ सोलह जो है ऑप्शन नंबर बी में दे रखा हुआ है, इसलिए option number B will be right answer होगा। देन आई होप कि आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। यहाँ पे कुछ नहीं करना था, आपको एक फार्मूला का यूज करना था। वो फार्मूला क्या था, A cube minus B cube वाला फार्मूला था। A cube minus B cube equal to A minus B का whole cube plus three A B into A minus B वाला फार्मूला यहाँ पे यूज करना था। तो जब भी आपको जो है उसका घटाव या उसका गुणनफल दे रखा होगा तो इस तरह आप इसको, इसके फार्मूला को लेकर आप आसानी से इसको बना सकते हैं। तो आई होप आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, ये आपका थ्योरेटिकल क्वेश्चन है। तो आप देख कर भी हंस रहे होंगे कि कैसे कैसे क्वेश्चन जो है सर उठा कर ला रहे हैं। तो ये क्वेश्चन जो है आपका 2003 का आईटीआई का एंट्रेंस एग्जाम हुआ था, उस समय का जो है पूछा गया क्वेश्चन है। तो ये भी क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम के व्यू से इंपॉर्टेंट हो, हो रहा है, इसलिए आप इसको भी ध्यान से देखिएगा। क्या बोल रहा है कि जादू के वर्गों की रचना का श्रेय किसे जाता है? तो जादू के वर्गों की रचना का श्रेय आपके इंडिया के रामानुजम को जाता है। किनको जाता है? रामानुजम, यानी कि option number C will be right answer होगा। ओके, तो इसको आप याद रखिएगा। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट लगा, यानी कि जो है इससे थोड़ा सा आपको ये मालूम चलेगा कि आखिर एग्जाम में क्वेश्चन जो है किस किस तरह के पूछे जाते हैं, इसको आपको बताने के लिए इस क्वेश्चन को हम जो है लेकर आए हैं। ओके, तो आई होप आप हमारी बातों को समझ पा रहे होंगे। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, क्या बोल रहा है कि ये भी थ्योरेटिकल क्वेश्चन ही है। गोले का क्षेत्रफल इक्वल टू चार गुने, यानी कि फोर गुने वृत्त का क्षेत्रफल, यानी कि फोर पाई आर स्क्वायर. क्या बोल रहा है? गोले का क्षेत्रफल, गोले का क्षेत्रफल, गोले का क्षेत्रफल इक्वल टू फोर गुने वृत्त का क्षेत्रफल, वृत्त का क्षेत्रफल तो फोर गुने वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है? पाई आर स्क्वायर होता है, पाई आर स्क्वायर यानी कि फोर पाई आर स्क्वायर जो है किसने दिया था ये जो है आपका, तो ये आपके जो थे भास्कराचार्य द्वितीय थे, यानी कि option number B will be right answer होगा। यानी कि ये जो सूत्र दिए थे आपका भास्कराचार्य द्वितीय थे, ये भी आपके इंडियन ही थे, तो इसको भी आपको याद रखना है। ओके, तो यहाँ पे आपका इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, भास्कराचार्य दो जो है द्वितीय होगा, यानी कि option number B will be right answer होगा। ओके, तो I hope आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, क्या बोल रहा है कि निम्न चित्र में जो है एक्स डिग्री का मान ज्ञात करें। तो इसको थोड़ा सा बनाना पड़ेगा, इसमें कुछ भी नहीं करना है, इसमें भी जो है सबका जो है जोड़ देंगे या सबके जोड़ के बाद जो बराबर है 360 डिग्री के बराबर कर देंगे। अब देखिए यहाँ पे बोल क्या रहा है, आपको एक फिगर दे रखा हुआ है, फिगर को हम यहाँ पे बनाने का प्रयास करते हैं। फिगर ऐसे दे रखा हुआ है, हाई वो एंगल है, हाई एंगल है, हाई एंगल 120 डिग्री दे रखा हुआ है, हाई एंगल एक्स दे रखा हुआ है, हाई एंगल जो है आपका एक्स बटा तीन डिग्री दे रखा हुआ है, हाई एंगल फोर एक्स बटा तीन डिग्री दे रखा हुआ है। अब यहाँ पे आपको एक्स का मान जो है, एक्स का मान यही वैल्यू आपको फाइंड आउट करना है, इसका मान आपको नहीं दे रखा हुआ है। तो इसका मान ज्ञात करने के लिए हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पे, यदि आपको बोला जाए कि हाई जो है पूरा एंगल का मान कितना होगा, तो हाई पूरा एगो बिंदु पर पूरा ऐसे घूम गए तो वो आपका कितना डिग्री के बराबर होता है, आपका 360 डिग्री। अर्थात एगो घड़ी का सुई 12 से स्टार्ट होकर फिर 12 पर जब आ जाए तो उस पूरे घुमाव में उसका एंगल जो यूज हुआ वो कितना हुआ, 360 डिग्री का यूज हुआ। इसलिए आपको यहाँ पे याद रखना होगा कि पूरा एंगल का मान कितना होता है 360 डिग्री। तो सबको जोड़ देंगे तो ये कितना के बराबर होगा, 360 के डिग्री के बराबर होगा। तो पहला कोण आपका फोर एक्स बटा तीन और दूसरा का कोण एक सौ बीस और प्लस में तीसरा का कोण आपका एक्स है और प्लस में चौथा कोण एक्स बटा तीन है, तो एक्स बटा तीन पूरा को जोड़ देंगे तो कितना के बराबर होगा, 360 डिग्री के बराबर होगा, क्योंकि कहीं पूरा का एंगल का मान कितना होता है 360 डिग्री के बराबर। अब आपको इसको सॉल्व करना है, इसको सॉल्व कीजिएगा तो उससे आपका आंसर सही आ जाएगा। तो भाई 120 है, 120 को पहले सब फर्स्ट ऑफ ऑल उधर लेके चला जाइए। तो यहाँ पे इधर कितना क्या, क्या बचा आपका, फोर एक्स बचा बटा थ्री या प्लस में यहाँ पे एक्स और प्लस में एक्स बटा तीन, एक्स बटा तीन बचा है एक सौ बीस इधर आके इसमें से घट गया तो कितना हो जाएगा आपका बारह दूना चौबीस, यानी कि दो सौ चालीस हो जाएगा। दो सौ चालीस डिग्री इधर हुआ। यदि आप इधर एक सौ बीस को इधर लेकर जाइएगा तो है तो एक सौ बीस इसमें से घटेगा ना जी, क्योंकि इधर प्लस में है तो ये घटेगा इसमें से तो दो सौ चालीस हो जाएगा। I hope कि आप हमारी बातों को समझ पा रहे होंगे। तो यहाँ पे हो गया। अब देखिए यहाँ पे जो है इसको आगे सॉल्व कीजिएगा तो तीन तीन का लघुत्तम तीन, तीन एकम तीन यानी कि फोर एक्स हो जाएगा, प्लस में थ्री एक्स हो जाएगा, और प्लस में थ्री एक में यानी कि एक्स हो जाएगा। इक्वल टू में दो सौ चालीस है दो सौ चालीस है, तीन जो है इधर आके गुना हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका फोर एक्स थ्री एक्स चार सात एक्स और सात एक्स एक और एक एक्स कितना हो जाएगा आपका आठ एक्स बराबर, और तीन इधर आके गुना में हो जाएगा तो दो सौ चालीस का गुना तीन हो गया। और आठ एक्स जो है इधर आएगा तो भाग में आ जाएगा, तो इसलिए एक्स बराबर आपका कितना हो जाएगा दो सौ चालीस गुना तीन और बाटा में आठ, आठ तीन का चौबीस अर्थात तीस आया, यानी कि तीस और गुना तीन जो है आपका आया, और तीस तिहाई तीस गुना तीन यानी कि तीस तिहाई नब्बे हो गया, अर्थात नब्बे degree will be right answer होगा। यानी कि एक्स का मान जो है आपका कितना होगा हाँ एक्स का मान जो है आपका 90 डिग्री होगा। तो I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन की बात करें तो option number A will be right answer होगा। ऑप्शन नंबर ए में जो है आपका 90 डिग्री, डिग्री, डिग्री जो है दे रखा हुआ है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर होगा। तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। नहीं समझ में आया है फिर से बैक कीजिए वीडियो को, या फिर पॉज करके कॉन्सेंट्रेट होकर देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। ओके, स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि गणित के इतिहास में आदिकाल का समय था, यानी कि गणित के इतिहास में आदिकाल का जो समय था वो कब से था? तो वो आपका 500 ईसा पूर्व से जो है स्टार्ट हुआ है। गणित के इतिहास में आदिकाल का जो समय स्टार्ट हुआ वो 500 ईसा पूर्व से स्टार्ट हुआ, अर्थात बीसी से स्टार्ट हुआ, एडी से नहीं। तो यहाँ पे option number A will be right answer होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए में जो है आपका 500 ईसा पूर्व दे रखा हुआ है, इसलिए आपका option number A will be right answer होगा। तो आई होप कि आपको ये भी क्वेश्चन समझ में आया होगा। इस तरह जो है इस सेशन, इस PRACTICE SET में आपको थ्री जो है तीन गो थ्योरेटिकल क्वेश्चन मिल गया। तो आपको जो है थोड़ा सा मजाकिया लग रहा होगा कि सर इसमें जो है खाली थ्योरेटिकल क्वेश्चन को भर दिए हैं, तो ऐसा नहीं है बुआ, इस सब क्वेश्चन जो है प्रीवियस ईयर में पूछा गया क्वेश्चन है। तो I hope कि आप इसको समझ पा रहे होंगे। ओके, हमारी बातों और भावनाओं को जो है आप ज़्यादा से ज़्यादा समझने का प्रयास कीजिएगा। आप एक इस, इस पर ना जाइएगा क्वेश्चन क्या क्या ला रहे हैं, तो भावनाओं को समझिए। भावना हमारा क्या बता रहा है, हमारा भावना, भावना ये बताने का प्रयास कर रहा है कि आपका जो है एग्जाम है, एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चन भी जो है आ सकते हैं। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि दो संख्याओं का लघुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक जो है आठ सौ चौंसठ और एक सौ चौवालीस दे रखा हुआ है, उनमें से एक संख्या जो है दो सौ अठासी है, तो दूसरी संख्या ज्ञात करें। तो इसके पहले वाले PRACTICE SET में भी जो है हम इस क्वेश्चन को आपको करा चुके हैं। तो I hope कि आपको इसमें जो है दिक्कत वगैरह नहीं हो रहा होगा या होना भी नहीं चाहिए। तो चलिए पहले इसको देख लेते हैं। तो इसको देखने के लिए आपका एलसीएम और एचसीएफ जो है आप चैप्टर नहीं देखे हैं तो जाके आपके आप प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं, उसमें हम इस तरह के क्वेश्चन काफ़ी करवाए हुए हैं। एचसीएफ गुने एलसीएम बराबर दोनों संख्याओं का गुणनफल होता है। क्या होता है? दोनों संख्या या फिर सभी संख्या का गुणनफल, गुणनफल होता है। तो यहाँ पे आपका एचसीएफ और एलसीएम दोनों दे रखा हुआ है। एचसीएफ कितना दे रखा हुआ है आपका, क्वेश्चन को देखने का प्रयास करेंगे। एचसीएफ आपका एक सौ चौवालीस दे रखा हुआ है और एलसीएम आपका आठ सौ चौंसठ दे रखा हुआ है और एक जो है आपको नंबर दे रखा हुआ है, संख्या दे रखा हुआ है दो सौ अट्ठासी और एक नहीं दे रखा हुआ है तो उसको हम लोग मान लेते हैं एक्स। ओके, और इसी को जो है आपको ज्ञात करना है। तो हाई गुना में इधर आएगा तो इधर भाग मिला दीजिए, तो एक सौ चौवालीस हो गया और गुना आठ सौ चौंसठ तो आठ सौ चौंसठ और बाटा में दो सौ अट्ठासी हो गया और इधर इधर आपको एक्स का मान ज्ञात करना है तो इधर एक्स, एक्स हो गया। अब ये जो है आप कैंसिल आउट कीजिएगा तो हाई कितना होगा, चार दूना आठ, चार दूना आठ, चौदह दूना अट्ठाईस, यानी कि दो बार में आई दो सौ अट्ठासी को एक सौ चौवालीस कैंसिल आउट कर देगा। अब ये दो कैंसिल आउट करेगा, इसको कितना बार में दो चौका आठ, दो तीन छः, दो दूना चार, यानी कि इसलिए एक्स बराबर आपका कितना निकल कर आ गया, चार सौ बत्तीस आ गया, और यही जो है इस प्रश्न का सही उत्तर हुआ। तो जब भी आपको एच सी एफ और एल सी एम से रिलेट करता हुआ क्वेश्चन पूछे तो डायरेक्ट आप इस फॉर्मूला का यूज कीजिएगा, एल सी एम गुने H C F equal to में दोनों संख्याओं का जो है गुणनफल। तो ये जो है इससे रिलेटेड एच सी एफ का जो भी आपको दो क्वेश्चन पूछता है ना एग्जाम में, दोनों क्वेश्चन इसी कॉन्सेप्ट पर आधारित, इसी फॉर्मूले पर आधारित रहता है। वो कोनो क्वेश्चन हो, हम ठोक के बता रहे हैं गारंटी के साथ कि यही इसी कॉन्सेप्ट पर आधारित वो भी क्वेश्चन रहता है। तो I hope आप हमारी बातों को समझ पा रहे होंगे। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसका ऑप्शन देख लेते हैं। तो ऑप्शन नंबर है, इसमें देखेंगे तो ऑप्शन नंबर चार सौ बत्तीस है ना, जी हाँ दोस्तों चार सौ बत्तीस option number C will be right answer होगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, आपको बोल क्या रहा है, ये जो है आपका आ, बोल रहा है कि चार घंटियाँ जो है क्रमशः आठ जो है सेकेंड, बारह सेकेंड, पंद्रह सेकेंड और अठारह सेकेंड के अंतराल पर बजती है। उन्होंने साथ बजना प्रारंभ किया, एक साथ बजना प्रारंभ किया। बताइए एक घंटे में वे कितने बार एक साथ बजेंगी, प्रारंभिक नाद को छोड़कर, यानी कि प्रारंभ में जो बजी होगी एक साथ, जो प्रारंभ में बजकर फिर से स्टार्ट हुई है उसको छोड़कर आ उसके बाद जो है एक घंटा में वो कितनी बार एक साथ चारों घंटे बजी है वो आपको ज्ञात करना है। काफ़ी सिंपल है, इस तरह का क्वेश्चन जो है काफ़ी हम जो है आपको करवा चुके हैं। तो इसीलिए बोलते हैं कि जो भी हम वीडियो अपलोड कर रहे हैं ना उसको आप देखिए ज़रूर, और नहीं देख रहे हैं ना तो वो आप, आपका गलती है, बहुत बड़ा मिस्टेक कर रहे हैं। एडमिशन ना होगा रे बुआ, एडमिशन पक्का नहीं होगा। एको को वीडियो को छोड़ेगा ना तू हमारा पक्का एडमिशन नहीं होगा, हम गारंटी के साथ ठोक के कहते हैं। अब भाई मैथ वगैरह थोड़ा ठीक है तो ठीक है, कोनो कोनो लड़का था तो बीएससी फाइनल करके जो है आपका इंट्रेंस का इंट्रेंस का एग्जाम देता है, तो वो बीएससी फाइनल करके गया है तो वो उसका मैथवा जो है कमज़ोर होगा, मैथ पूरा हार्ड होगा। और तू अभी तो टेंथे पास किया है, अच्छा ट्वेल्थे पास किया है, तो ट्वेल्थे पास किया है तो बना देगा इस तरह क्वेश्चन में ना बना पाएगा। तो इसलिए जो भी वीडियो भेज रहे हैं, वीडियो डाल रहे हैं, अपलोड कर रहे हैं, तो आपका ये है कर्तव्य बनता है कि उसको आप देखें, और नहीं देखते हैं रोइएगा, नाक धोकर रोइएगा एग्जाम में। ओके, आई होप आप समझ पा रहे होंगे। चलिए, हम हमारा मतलब ये नहीं है कि आपको ये करना, लेकिन आप यदि गलती कर रहे हैं तो उसको हमारा हम हमको बताने का जो है कर्तव्य बनता है, हम बता सकते हैं आपको कि आप गलती कर रहे हैं, हमारा वीडियो नहीं देख रहे हैं तो आपका गलती है। तो जानते हुए अनजान नहीं बनिए, वीडियो देखिए। खर्चा कितना लग रहा है भाई, हमारा वीडियो 45 मिनट का रहता है ना, तो दो सौ दो सौ चालीस में चलाएगा, दो सौ चालीस में तो दो सौ चालीस में चलाएगा तो नब्बे या चाहे सत्तर एम बी जो है कटबे करेगा, नब्बे या सत्तर एम बी में पूरा आप देख लीजिएगा। तो नब्बे या सत्तर एम बी के लिए तू बजा रहा है ना, देख रहा है मत देख, एडमिशन ना होगा ना तो ना करो ना। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आपको जितना बुझाया उतना ठीक है, ना बुझाया तो आप अपने घर हम अपने घर, हमारा क्या होता है, हम तो इतना मेहनत करके आपको दे ही रहे हैं वीडियो, अब उसमें जो है आप नहीं देख रहे हैं तो वो आपकी गलती है।
आपको ये वाला दे रखा हुआ है, यानी कि जो बंधन बजने का अंतराल है वो आठ सेकेंड, बारह सेकेंड, पंद्रह सेकेंड और अठारह सेकेंड है। ये आपका बजने का अंतराल है। तो ये लाइट जो है ना दोस्तों, लाइट काफ़ी जो है परेशान करता है। जब भी वीडियो बनाते हैं तभी जो है लाइट काट देता है। तो जब आप मूड में रहते हैं ना तभी काटता है। अभी मूड बनाए थे ना डांटने का आपको, तभी लाइट काट दिया। तो यहाँ पे हम लोगों को क्या देखना था, हाँ जी हाँ दोस्तों, यही अंतराल था, यानी कि आठ सेकेंड, बारह सेकेंड, पंद्रह सेकेंड और अठारह सेकेंड पर जो है आपका ये सेकेंड पर एक साथ जो है मतलब ये जो है बज रही है लगातार। तो एक साथ बजने के बाद वो फिर एक है साथ कितना बार बजेगी वो भी एक घंटा में, ये आपको ज्ञात करना है। तो आपको फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या बोले थे कि सबका एलसीएम ज्ञात कर लीजिएगा, जितना जितना अंतराल में बाज रही है सब घंटी उसका एलसीएफ एलसीएम ज्ञात कर लीजिएगा। तो एलसीएम ज्ञात करेंगे तो ये क्या क्या होगा, चार दूनी आठ, चार तीन बारह, यहाँ पे पंद्रह और यहाँ पे आपका अठारह हो गया। फिर दो से कैंसिल आउट होगा क्या, जी हाँ दोस्तों, दो से दो एकम दो, तीन, पंद्रह, दो नौ अठारह, तीन से कैंसिल आउट करेंगे तो तीन एकम तीन, और तीन पचे पंद्रह और ये तितरी का नौ। अब नहीं कैंसिल आउट होगा तो गुना कर देंगे तो चार दूनी आठ, आठ त्रि का चौबीस, चौबीस पचे एक सौ बीस, एक सौ बीस तिया, यानी कि एक सौ बीस तिया कितना लगा तीन सौ साठ, अर्थात तीन सौ साठ जो है इसका एलसीएम आया। एलसीएम तीन सौ साठ आया। और जब हम बोलते थे कि एलसीएम जब ज्ञात हो जाएगा तो वही जो है इस इसका बजने का एक साथ बजने का समय है, तो ये 360 सेकेंड पर एक बार बजेगी। तो यानी कि ये चारों घंटे जो है एक साथ बज गई, उसके बाद 360 सेकेंड के बाद एक बार बजेगी, फिर उसके बाद अगले 360 सेकंड के बाद एक बार बजेगी, उसके बाद फिर अगले से 360 के बाद एक बार बजेगी। तो इस तरह जो है बजेगी। तो ये 360 360 पर सेकंड में बजेगी। लेकिन आपको क्या बोल रहा है कि एक घंटा में ये कितनी बार बजेगी, तो एक घंटा में, एक घंटा में यहाँ पे लिखेंगे एक घंटा में में बजने की संख्या एक साथ, यहाँ पे लिख देते हैं एक साथ, एक साथ जो है बजने की संख्या ज्ञात करना है। तो ज्ञात कैसे करेंगे, एक घंटा में ज्ञात करना है, तो एक घंटा में ज्ञात करना है, लेकिन ये सेकेंड में दे रखा हुआ है, तो घंटा को तो अब सेकेंड में बदलना पड़ेगा आपको। तो घंटा को सेकेंड में बदलेंगे तो एक घंटा में कितना सेकेंड होता है, तो एक घंटा में पहले एक घंटा को मिनट में बदलेंगे तो वो आपका साठ मिनट होगा, और फिर साठ मिनट को जो है सेकेंड में बदलेंगे तो साठ गुना साठ होगा, यानी कि छत्तीस सौ सेकेंड होगा। यानी कि एक घंटा में आपका कितना हो गया आपका साठ गुने साठ लिखते हैं, जिससे आपको चीज़ें क्लियर हो रहे और आपको समझ में आए। तो साठ गुने साठ यानी कि छत्तीस सौ गुना कर दीजिएगा तो छः एक छत्तीस डबल जीरो तो डबल जीरो तो छत्तीस सौ हो जाएगा, और बाटा में आपका तीन सौ साठ से भाग कर देंगे, यही ना होगा। मा, मान लेते हैं, मान लीजिए कि हाँ ये जो चारों घंटी है 360 360 पर बज रही है तो कितना बार बज रही है और कितना देर में, यदि बोलेगा कि 60 मिनट में जो है कितना बार बजेगी तो 60 मिनट को जो है सेकंड में बदल देंगे, तो 60 मिनट को जब सेकंड में बदल देंगे तो उसके बाद 360 से भाग कर देंगे तो वो आपका आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे आपको क्या करना होगा, घंटा में दे रखा हुआ है तो घंटा में आपको, घंटा को आपको जो है सेकंड में चेंज करना होगा। लेकिन यदि सेकंड में दे रखा होता तो आपको आसान, आसानी से ज्ञान कर सकते थे। तो यहाँ पे घंटा को सेकंड में बदलने के लिए साठ से साठ गुना किए, अब यहाँ पे जीरो से जीरो कैंसिल आउट आउट हो जाएगा, ये छः एक छत्तीस का हो जाएगा कैंसिल आउट, और छः दहा के साठ दस हो जाएगा, यानी कि दस बार जो है आपका इसका सही उत्तर निकल कर आएगा। तो यहाँ पे आप समझे का समझे का कि जब भी आपको एक साथ बदलने की संख्या दे रखा हुआ सबका पहले एलसीएम निकालिएगा और कितना घंटा में या कितना देर में, तो उस देर में उस बजने वाली जो है समय है उससे भाग कर दीजिएगा, जो आएगा वो बार उतना बार बढ़ने वाली संख्या आएगा। तो यहाँ पे यदि ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन आप देख सकते हैं यहाँ पे दस बार option number B will be right answer होगा, यानी कि बी नंबर सही होगा। यदि आपको क्वेश्चन में प्रारंभिक नाद को छोड़कर न दिया रहता, क्वेश्चन में आप लास्ट में देख रहे होंगे, यदि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा तो इस लास्ट में दे रखा हुआ है कि प्रारंभिक नाद को छोड़कर, तो प्रारंभिक नाद को यदि छोड़कर ना लिखा रहता तो अब आपका ये दस में एक जोड़कर ग्यारह बार लिखते हैं और ग्यारह बार राइट आंसर पुट करते। क्यों? क्योंकि पहल का जो स्टार्टिंग किया है उसका तो हम लोग नहीं जोड़े हैं यहाँ पे, और उसका भी जोड़ना पड़ेगा। अगर प्रारंभिक को जोड़ कर लेके चले तो दस है एक ग्यारह तो होगा, लेकिन हम लोग प्रारंभिक को तो नहीं जोड़े हैं ना। 360 सेकंड के बाद एक हो रहा है, उसके बाद 360 सेकंड के बाद एक बार बज रहा है, तो उसको हम लोग जोड़े हैं, प्रारंभिक को नहीं जोड़ा है, इसलिए आपका 10 बार जो है सही उत्तर होगा। अगर प्रारंभिक को जोड़ कर बोले तो आपको एक जोड़ देना होगा, ग्यारह जो है आपका सही उत्तर होगा। तो I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया गया होगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन जो है आपका एलिगेशन चैप्टर जो है आपको पढ़ना है, कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे तो आपको पढ़े होंगे एलिगेशन अर्थात मिश्रण, उससे रिलेट करता हुआ एक क्वेश्चन है। क्या बोल रहा है कि बोल क्या रहा है कि एक मिश्रण जो है, एक मिश्रण में स्प्रिट, स्प्रिट आप समझ रहे होंगे तथा पानी का अनुपात जो है तीन अनुपात दो के अनुपात में दे रखा हुआ है। यदि स्प्रिट पानी से तीन लीटर अधिक है तो मिश्रण में स्पीड की मात्रा क्या है। काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है। एलिगेशन चैप्टर आप पढ़े हैं हमारे वीडियो में तो आप इसको बना सकते हैं। आपको स्प्रिट, स्पीड फॉर एस मान लेते हैं और पानी को आप क्या मान लेते हैं, वाटर मान लेते हैं, अर्थात डब्लू मान लेते हैं। तो आपका स्पीड का अनुपात तीन, आई होप कि तीन है, जी हाँ, स्पीड का तीन और पानी का दो, ये तीन और दो के अनुपात में दे रखा हुआ है। लेकिन आपको यहाँ पे ये बोल रहा है कि भाई स्पीड जो है पानी से एक जो है तीन जो है लीटर अधिक है, कितना है, तीन लीटर अधिक है। स्पीड स्पीड जो है पानी से तीन लीटर अधिक है, अधिक है, ये क्वेश्चन में बोल रहा है। लेकिन आप यहाँ पे अनुपात में देखिएगा तो कितना अनुपात में अधिक है, तो अनुपात में देखिएगा तो तीन है या है दो है, तो अनुपात में अधिक कितना है, अधिक अनुपात में तो अधिक एक ही है, लेकिन रियल में अधिक कितना है, तीन लीटर। तो एक अनुपात का मान आपको यहाँ पे तीन लीटर दे रखा हुआ है। I hope कि आप यहाँ पे समझ रहे होंगे। यहाँ पे अनुपात में एक अनुपात अधिक है और रियल में जो है अधिक है वो तीन लीटर अधिक है, तो बराबर में तीन कर दिए एक अनुपात के बराबर। अब एक अनुपात बराबर आपका तीन आ गया, तो आपसे पूछ क्या रहा है, स्पीड पूछ रहा है या पानी पूछ रहा है, मिश्रण में स्पीड की मात्रा जो है वो पूछ रहा है। तो स्पीड कितना है अनुपात में तीन, तो एक अनुपात का मान तीन, इसलिए तीन अनुपात का मान कितना हो जाएगा, तीन और गुने तीन, अर्थात नौ लीटर जो है आपका स्पीड हो गया। और यदि आपसे वाटर पूछता है तो एक अनुपात का तीन, तो दो अनुपात का जो है आपका कितना हो जाएगा, तीन दूना छः, यानी कि छः, छः आपका लीटर पानी हो जाता, डब्लू हो जाता, है आपका स्पीड है। तो यही आपको स्पीड पूछ रहा है, तो नौ लीटर जो है आपका सही उत्तर होगा। यदि ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पे ऑप्शन भी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, option number D will be right answer होगा, क्योंकि डी नंबर ऑप्शन में ही इस प्रश्न का सही उत्तर दे रखा हुआ है, इसलिए डी जो है आपका सही उत्तर होगा। समझे ना समझे, एक बार और समझ लेते हैं। स्पीड और पानी का जो है अनुपात दे रखा हुआ था और रियल में जो है स्पीड जो है पानी से तीन लीटर अधिक है वो दे रखा हुआ था, लेकिन यहाँ पे अनुपात में देखेंगे तो अनुपात में कितना अनुपात अधिक है, एक अनुपात अधिक है, क्योंकि यहाँ पे यहाँ पे तीन है, यहाँ पे दो है, तो अधिक कितना है, एक अनुपात, तो एक अनुपात बराबर आपका तीन हो गया, एक अनुपात बराबर आपका तीन, आपका तीन हो गया, तो इसलिए आपका पूछ क्या रहा है स्पीड का, स्पीड जो है कितना है लीटर है वो पूछ रहा था, तो एक अनुपात का मान तीन, तो तीन अनुपात का मान तीन त्रि का नौ, तो नौ लीटर आपका स्पीड हो गया। और वाटर निकालेंगे इसी तरह, तो वाटर भी यदि निकालेंगे तो वाटर आपका दो है और एक रेशियो का मान तीन है, तो तीन दूना छः हो जाएगा आपका वाटर। आई होप कि आप क्वेश्चन समझ गए होंगे। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन जो है आपका वर्क एंड टाइम से रिलेटेड क्वेश्चन जो है दे रखा हुआ है। बोल क्या रहा है कि पीटर किसी, पीटर किसी व्यक्ति का नाम है, तो पीटर किसी कार्य को बारह दिनों में पूरा करता है, मोहन पीटर से पचास परसेंट अधिक क्षमता वाला है, तो मोहन उस कार्य को कितने दिनों में समाप्त करेगा। कुछ नहीं, एक लाइन का क्वेश्चन है आपका। बोल रहा है कि पीटर, पीटर जो है कार्य को कितना दिन में? छः दिन में करता है। छः दिन है जी हो नहीं दोस्तों बारह दिन में, सॉरी हम तो डायरेक्ट आपका आंसर लिख रहे हैं। बारह दिन में करता है, बारह दिन में करता है, बारह दिन में करता है। लेकिन आपको एक कंडीशन दे रखा हुआ है कि मोहन जो है पीटर से 50% अधिक कार्य क्षमता वाला है, यानी कि मोहन जो है, मोहन जो है पीटर, पीटर से 50% अधिक कार्य क्षमता वाला है। तो 50% अधिक का मतलब क्या, 150 बटा सौ, यही ना आप समझते हैं। तो यहाँ पे ये गलत आप समझते हैं, 150 बटा छः नहीं होगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका 100 बटा 150 होगा। काहे होगा वो भी हम बताएंगे। अब यहाँ पे देखिए भाई बारह हो गया, आ गुना में पीटर का कार्य क्या है बारह ही ना है, तो बारह आ गुना में सौ आ बटा में एक सौ पचास। आई देखिए हई जीरो से जीरो कैंसिल, आई तीन चौका बारह, आई तीन पचे पंद्रह, आई पाँच दूना दस, यानी कि चार दूना आठ आपका आंसर होगा। तो मोहन जो है आपका आठे दिन में जो है इस कार्य को समाप्त करेगा। अब भाई 150 बटा सौ काहे नहीं लिखे हैं, तो आप एक एक बात बताइए हमको, कंसेप्ट पे आधारित ये बात है। यहाँ पे देखिए तो हई पीटर जो है कार्य को बारह दिन में कर रहा है। आपको कंडीशन दे रखा हुआ है क्या क्वेश्चन में, क्वेश्चन पढ़िएगा सही से। क्वेश्चन में बोल रहा है कि मोहन जो है पीटर से 50% अधिक कार्य क्षमता वाला है। तो कार्य क्षमता वाला है अर्थात मोहन जो है पीटर जितना दिन में कर रहा है कार्य उससे कम ही ना दिन में काम करेगा, कम दिन में काम करेगा। तो जब कम दिन में काम करेगा तब आपको यहाँ पे सौ बटा एक सौ पचास लेकर चलना पड़ेगा। यदि हम यहाँ पे पीटर के जगह पर बारह लिखते और एक सौ पचास ऊपर लिखते और बट्टा में सौ लिखते तो देखिए क्या आएगा, है जीरो से जीरो कैंसिल, आई जो है छः दूना बारह है, पाँच दूना दस, आई पाँच तीन पंद्रह, यानी छः त्रि अठारह आता। तो ये अठारह दिन में जो है मोहन का कार्य हो जाता है, यानी कि मोहन जो है अठारह दिन में करेगा। तो अब बताओ कौन पगला कहेगा कि जो है हई अधिक जो है कार्य क्षमता वाला है, हई अठारह दिन में कर रहा है और हई पीटर जो है बारह दिन में काम कर रहा है, तो कौन अधिक कार्य क्षमता वाला हुआ, पीटर हुआ, पीटर हुआ। तो इसलिए जो है आपको यहाँ पे सौ बटा एक सौ पचास से गुना करना पड़ेगा। जब भी आपका कार्य क्षमता की बात आए तो आप अधिक वाला को नीचा और छोटा जो है सौ को ऊपर लेकर चलिएगा। तो इस तरह जो है इस क्वेश्चन को बनाएंगे, न कि हई जो है एक सौ पचास बटा सौ का अठारह लिखा रहेंगे तो अठारह जो है आपका गलत आंसर आएगा। ये तो और ही जो है लो डाउन का ही हो गया, यानी कि जो है और ही कामचोर हो गया। तो यहाँ पे जो है मोहन जो है आठ दिन में कार्य समाप्त करेगा, इसको बनाने का यही जो है मेथड है, इसको आप नहीं लिखिएगा, ओके। तो जब भी आपका कार्य क्षमता निकालना पड़े होगा और परसेंट में दे रखा होगा, तो जो परसेंट में दे रखा हुआ होगा उसको सौ में जोड़कर बट्टा क्या नीचे रखिएगा और सौ को ऊपर रखिएगा तब गुना कीजिएगा तो जो आएगा आपका मोहन का या फिर और किसी का भी पूछ रहेगा तो उसका जो है कार्य क्षमता निकल कर आएगा। देन आई होप कि आपको यहाँ पे क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। यदि ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन will be, यहाँ पे ऑप्शन कितना नंबर रखा हुआ है देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर कितना है, हाँ नौ नंबर क्वेश्चन है आपका, ऑप्शन will be eight यानी कि सी जो है ऑप्शन सही उत्तर होगा। तो आई होप आप यहाँ पे इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे।